Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले exams UP jail warder UPSI के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। जो लोग Delhi police constable, railway, NTPC, railway group D की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग भी इस टेस्ट को देख सकते हैं, क्योंकि Gk जो है वो हर एग्जाम में कॉमन होती है। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि हिंदी दिवस हम कब मनाते हैं, तो प्रत्येक वर्ष चौदह सितंबर को हम हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि किसने विश्व प्रसिद्ध फिल्म दी गांधी का निर्देशक किया, निर्देशन किया, यानी कि इसके डायरेक्टर कौन है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा रिचर्ड एंटबरो, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। और इस फिल्म में जो गांधी की भूमिका है ना, ये बेन किंग्सले ने निभाई, तो ये भी आपसे पूछा जाता है, तो ये भी आप याद कर लो। वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि डब्ल्यू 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 का आविष्कार किसने किया था? ये क्वेश्चन आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल में पूछा जा चुका है। तो किसने किया था? ये टिम बर्नर्स-ली ने किया था, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा खेल ओलंपिक खेलों में शामिल नहीं है? जल्दी बताओ। साइकिलिंग, तीरंदाजी, क्रिकेट या स्कीइंग। तो कौन सा खेल शामिल नहीं है? तो क्रिकेट शामिल नहीं है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। अकबर के शासनकाल के दौरान शासन की अधिकृत केंद्रीय मशीनरी के तहत सेना प्रमुख कौन थे? तो सेना प्रमुख कौन थे? तो आपका सही आंसर हो जाएगा मीर बख्शी। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नागालैंड की कौन, नागालैंड में कौन सी भाषा बोली जाती है? नागालैंड में, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो नागालैंड में कौन सी भाषा बोली जाती है? नागा कोयान, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कोन्याक नागा, पहला ऑप्शन करेक्ट है। नागा जनजाति विभिन्न भाषाएं बोलती हैं, जिनमें तिब्बत बर्मन भाषा समूह शामिल है। भाषा के पूर्वी नागा समूह में कोन्याक तथा चंग शामिल है। इसके अतिरिक्त नागा बोडो समूह का उदाहरण मिकिर भाषा तथा भाषाओं के नागा कुकी समूह का उदाहरण सोपनामा, ये सारी भाषाएं नागालैंड में बोली जाती हैं, ठीक है ना। बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो आप सभी लोग जानते हैं किसका बना होता है, ये टंगस्टन का बना होता है। टंगस्टन को किससे, डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। तो ये आपका रेलवे ग्रुप डी में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको बता दिया। भारत का पहला आणविक परीक्षण कहाँ किया गया? भारत का पहला आणविक परीक्षण कहाँ किया गया? अरे भैया परमाणु परीक्षण हुआ, समझ रहे, आणविक का मतलब परमाणु से है। तो भारत का पहला परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया? तो आप सभी लोग जानते हैं ये पोखरण में किया गया था। कब किया गया था? ये उन्नीस सौ चौहत्तर में किया गया था। अच्छा, कभी-कभी बिल्कुल डेट लिख करके आ जाती, तो अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर, तो ये भी आप याद कर लो, अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर, ठीक है। इस समय जो अ, वो आपकी दूसरी बात है, वो हटाओ। कौन सी तारीख मधुमेह दिवस के रूप में जानते हैं, डायबिटीज डे, तो कौन से दिन मनाते हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा चौदह नवंबर। अब ये नहीं सोचना कि चौदह नवंबर को तो हम चिल्ड्रंस डे भी बनाते, तो वो भी बनाते और मधुमेह दिवस भी बनाते, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका दी प्रिंस किनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है, जल्दी बताओ। दी प्रिंस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो किसके द्वारा लिखी गई कुछ पुस्तक है? एन मैकियावेली, यानी कि पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे, जल्दी बताओ। तो देखो स्वराज पार्टी के संस्थापक आप सभी लोग जानते हैं कौन थे, तो आपका सही आंसर हो जाएगा सी आर दास या चितरंजन दास, ठीक है ना। और कब की थी? देखो चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने की थी स्वराज पार्टी की स्थापना, और 1923 में की थी, तो ये भी आप याद कर लो। निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है? तो कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा carbon dioxide, C H four, methane, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है? वायुमंडल जो तापमान होता है वो बढ़ जाना उसको बोलते हैं, या उसका मेन प्रभाव यही होता है। किस ग्रह के छल्ले अपनी बारिश पैदा करते हैं जो ग्रह पर गिरती है और इसका और इसका इसके वातावरण पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है? तो कौन से ग्रह, कौन सा ग्रह है? तो वो आपका सही आंसर हो जाएगा शनि, क्योंकि छल्ले जो रिंग्स हैं वो शनि ही ग्रह में है, तो तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंध अकादमी कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा हैदराबाद में। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंध अकेडमी जो है ये हैदराबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वे पत्रकार कौन थे जिन्होंने पद्म भू-, पद्म भूषण लेने से इनकार कर दिया था? जल्दी बताओ कौन थे? तो आपका सही आंसर हो जाएगा खुशवंत सिंह। दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। भारत सरकार द्वारा स्वर्ण मंदिर का घेराबंदी के विरोध उन्नीस सौ चौरासी में खुशवंत सिंह अमृतसर दोबारा आए। उन्हें 2007 में भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, लेकिन उन्होंने क्या कर दिया था? इनकार कर दिया था। 24 अक्टूबर को किस रूप, किस रूप के रूप में मनाया जाता है? 24 अक्टूबर के दिन क्या मनाया जाता है? जल्दी बताओ। विश्व शाकाहारी दिवस ये तो नहीं मनाते। संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र द्वारा मान्यता प्राप्त, यानी कि संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाते हैं। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि हैरी पॉटर के उल्लू का नाम क्या था? बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से ये बढ़िया। तो हैरी पॉटर के उल्लू का नाम क्या था? हेडविग। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, फुटबॉल मैच को कौन नियंत्रित करता है? तो फुटबॉल मैच को कौन नियंत्रित करता है? तो फुटबॉल मैच में रेफरी होता है, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक दास थे? तो सबसे ज्यादा दास किस सुल्तान के दरबार में थे? सही आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। कितने थे पता? लगभग सत्तर हजार के आसपास, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, जब आप भारत के कुछ स्थानों की यात्रा करते हैं तो आप लाल मिट्टी देखेंगे, इस रंग, इस रंग का मुख्य कारण क्या है? तो इस रंग का मुख्य कारण हो जाएगा फेरस ऑक्साइड की उपस्थिति या आयरन ऑक्साइड आपको मिलेगा। फेरिक नहीं मिले तो आयरन, तो आयरन ऑक्साइड की उपस्थिति या फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। ग्लेशियर हमेशा पहले फिल इन द ब्लैंक्स से पिघलते हैं। ग्लेशियर का जो पिघलना है वो कहाँ से प्रारंभ होता है? निचली सतह से। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। किस राज्य में प्रसिद्ध तवांग मठ स्थित है? जल्दी बताओ किस राज्य में है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका अरुणाचल प्रदेश। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना का सर्वप्रथम चीफ ऑफ आर्मी कौन था? जल्दी बताओ, भारतीय सेना का सर्वप्रथम चीफ ऑफ आर्मी कौन था? तो आपका सही आंसर हो जाएगा जनरल के एम करियप्पा, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। भारत में प्रवाल भित्ति कहाँ मिलती हैं? जल्दी बताओ, कोरल रीफ्स कहाँ मिलती हैं प्रवाल भित्तियां? तो ये आपको रामेश्वरम में देखने को मिलेंगी। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? जल्दी बताओ, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है या किसके द्वारा की जाती है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, राज्यपाल के द्वारा। पहला ऑप्शन करेक्ट। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? जल्दी बताओ, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका फुटबॉल, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। यूएनओ की मुख्य संस्था कहाँ है? जल्दी बताओ, यूएनओ की मुख्य संस्था या यूएनओ का हेडक्वार्टर आपसे पूछा तो यूएनओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा option number A, New York USA, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। अब आपके जो सारे क्वेश्चंस है वो आपके यूपी जीके से संबंधित आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। गुरु द्रोणाचार्य का जन्म स्थान, जन्म स्थल कंपिल स्थित है किस जिले में? उत्तर प्रदेश की। तो ये उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? फर्रुखाबाद। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है। देखो यहाँ पर कला शिल्प दिए हैं और उनसे संबंधित स्थान दिए हैं, तो कौन सी कला शिल्प किस स्थान में फेमस है वो आपको बताना है। तो जल्दी बताओ। देखो काष्ठ पादुका ये पीलीभीत की है, ठीक है। जरी, जरी एक कढ़ाई होती है तो ये बरेली में प्रसिद्ध है। काष्ठ नक्काशी, तो काष्ठ नक्काशी कहाँ पर है? तो ये सहारनपुर में है। और मिट्टी के बर्तन ये खुर्जा में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपका जो सही मिलान हुआ वो हुआ आपका चार एक दो तीन। तो कौन से ऑप्शंस में दिया चार एक दो तीन? देखो दूसरे ऑप्शंस में दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र स्थित है कहाँ पर? तो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये झांसी में स्थित है। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर अटल बिहारी वाजपेयी अटल बिहारी वाजपेयी चिकित्सा विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी? जल्दी बताओ, तो किस स्थान में की जाएगी? तो आपका सही आंसर हो जाएगा लखनऊ, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। 21 से 23 जनवरी 2019 के मध्य पंद्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन किया गया कहाँ पर? तो कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया आपका वाराणसी में। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री विकास सम्मान निधि का शुभारंभ किया उत्तर प्रदेश के किस जिले में? तो ये किया आपका गोरखपुर में। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। देश का पहला राज्य जहां राष्ट्रीय कार्यक्रम वन ड्रॉप के लिए किसान सिंचाई विद्यालय संचालित किया जा रहा है, तो वह कौन सा स्थान है? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, Uttar Pradesh, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, देश में पंजाब के बाद स्थानीयकृत ऑनलाइन आपराधिक डेटाबेस तैयार करने वाला दूसरा राज्य कौन सा है? तो जाहिर सी बात है उत्तर प्रदेश की बात हो रही होगी तो वही होगा, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री मोदी ने विश्व का पहला डीजल से विद्युत में परिवर्तित 10,000 हॉर्स पावर का ट्विन रेल इंजन राष्ट्र को समर्पित किया, कहाँ पर किया? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। 15 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वंदे भारत एक्सप्रेस को एक्सप्रेस वंदे भारत एक्सप्रेस को नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया, कहाँ के लिए? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये उत्तर प्रदेश का शहर है। तो ये नई दिल्ली से वाराणसी के बीच चली थी, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम यानी कि UPSTDC की स्थापना हुई थी किस वर्ष? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों ये थे आपके 38 Gk के क्वेश्चंस, जिसमें मैंने हर तरीके के क्वेश्चंस आपको शामिल कर करके देखे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी Jail Warder के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके मेरा उत्साह बढ़ाइएगा। दोपहर के 3 बजे हिंदी की वीडियो आपको मिलती है तो वो भी वीडियो देखिएगा। और इस वीडियो में कल जो है वो करंट का पोर्शन ज़्यादा कवर हो गया था, तो मैं देख पा देख देख रहा हूँ कि आप लोगों ने ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लिया उसमें, तो इसलिए आज मैं सिंपल टेस्ट लेकर के आया हूँ जैसा कि आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोज़ आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।